नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime tv और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। बुलेटिन की शुरुआत बड़ी खबर से करेंगे, जहां उत्तर प्रदेश अधिनस्थ सेवा चयन आयोग के अभ्यर्थी छह दिनों से अपनी मांगों को लेकर ईको गार्डन पर धरना दे रहे हैं। अभ्यर्थियों ने लगातार पिकअप भवन पर प्रदर्शन कर अपनी आवाज को उठाने का प्रयास किया था, लेकिन इन अभ्यर्थियों को ईको गार्डन पर प्रदर्शन करने की सलाह देकर यूं ही टाल दिया गया था। यूपी के अलग अलग जिलों से आकर दिन रात ये अभ्यर्थी खुले आसमान के नीचे बैठकर सरकार से अपनी नियुक्ति की मांग को लेकर लगातार प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। इस दौरान हमारे सहयोगियों ने इन तमाम अभ्यर्थियों से बातचीत की है, उनका इस मसले पर क्या कुछ कहना है वो भी सुनिए।
ईको गार्डन एक ऐसा स्थल जहां पर सभी लोग अपनी आवाज़ उठाने के लिए इकट्ठा होते हैं। वहीं इसी ईको गार्डन में यूपी ट्रिपल एस सी से चयनित जो अभ्यर्थी हैं वो अपनी आवाज़ उठाने के लिए छः दिनों से यहां पर संघर्ष करते नजर आ रहे हैं। यहां पर अभी जो आप संख्या देख रहे हैं, ये देखने में तो संख्या कम है, लेकिन कब ये संख्या बढ़ती है कब घटती है इसका अंदाज़ा किसी को नहीं रहता, क्योंकि यहाँ पर पुलिस फोर्स भी रहती है जो लगातार इनकी बातें सुनती है और इनकी जो मांगे हैं उन मांगों को सुनते हुए आगे तक पहुंचाती है। लेकिन अगर आप तस्वीरों की देखेंगे तो साफ तौर से यहाँ पर जो बैनर लिए लोग खड़े हैं वो अपनी नियुक्ति को लेकर के खड़े हैं, यानी कि ज्वाइनिंग लेटर को लेकर के। क्योंकि अगर ज्वाइनिंग की बात की जाए, कई बार तो सरकार के द्वारा भी कहा गया कि इनको ज्वाइनिंग दे दी गई है, लेकिन आखिर समस्या इन लोगों की क्या है, उन समस्या को बातचीत करने के लिए ये यहाँ पर अभ्यर्थी खुद मौजूद हैं। इनसे खुद जानेंगे कि आखिर इनकी समस्या क्या है। ये बताइए, आपका नाम क्या है?
सर मेरा नाम दिलीप कुमार है।
दिलीप जी, ये बताइए, आप लोग यहाँ पर जो अपनी आवाज़ उठाने के लिए इकट्ठा हो रहे हैं, आखिर आप लोगों की आवाज़ क्या है, आप लोगों की मांग क्या है?
सर हम लोगों की मांग यही है सर, ये 2019 की वैकेंसी है। तीन साल बाद हम लोगों का पेपर कराया जाता है उन्नीस बाईस मई 2022 को। उसके बाद फिर छः महीने हो गए हम लोग का डीबी कराए। अब हम लोगों का यही मांग है कि हम लोगों का परिणाम जल्दी से जल्दी जारी कर दिया जाए।
देखिए, सरकार जिस तरह से कहती है कि वो लोगों को की भर्ती कर रही है, लोगों को रोजगार दे रही है, आप लोग अलग-अलग जिलों से आए हुए हैं यहाँ पर अपनी मांगों को लेकर के। जो नियुक्ति की बात कही गई थी कि अभी हाल ही के दिनों में कहा गया था कि जो यूपी ट्रिपल एस सी के लोग हैं उनको नियुक्ति दे दी गई, क्या आप लोगों को नियुक्ति मिली है?
जी नहीं सर, वो आपको संशय होगा, कुछ भ्रम होगा, क्योंकि वो 2016 की बात की जा रही है। यह वैकेंसी एसओ की 2019 की वैकेंसी है।
आप लोग इस चीज़ में जो चयनित हुए हैं, अंतिम परिणाम की जो बात कर रहे हैं, अंतिम परिणाम आखिर कैसा अंतिम परिणाम मांग रहे हैं?
हम लोग सर अंतिम डीवी हो चुका है, अंतिम परिणाम और नियुक्ति चाहते हैं सर।
आ, जैसा कि तस्वीरें दिख रही हैं, आप लोग यहाँ पर इकट्ठा हैं। अगर जो आप लोग अपनी मांग की बात कर रहे हैं, सरकार तक अपनी आवाज़ पहुंचाने की बात कर रहे हैं, अगर जो नियुक्ति की बात है, नियुक्ति नहीं मिलती है, जो आप लोग संघर्ष कर रहे हैं, तो आखिरकार आगे का जो कदम आप लोगों का रहेगा, क्या कुछ कदम उठाएंगे जिससे सरकार तक आप लोगों की आवाज़ पहुंच सके?
सर लगातार हम लोगों का धरना यहीं पे जारी रहेगा। दीपावली में हम लोग यहीं रहेंगे, दीपावली भी हमारी यहीं मनाई जाएगी और आगे हम लोग आमरण अनशन के लिए भी तैयार हैं।
हाँ, तो जैसा कि तस्वीरें आप देख रहे हैं, ये ट्रिपल एस सी के वो अभ्यर्थी हैं जो साल 2019 की परीक्षा में चयनित हुए और अब अंतिम परिणाम जारी करने की जो घोषणा कर रहे हैं। लेकिन अब देखना ये होगा कि जिस तरीके से सरकार से लगातार ये लोग आवाज़ उठा रहे हैं अपनी नियुक्तियों को लेकर, तो अब देखना ये होगा कि आखिर इन लोगों को नियुक्ति मिलती है या फिर इन लोगों का जो धरना है वो लगातार जारी रहेगा। वीडियो जर्नलिस्ट नीरज के साथ मोहम्मद कलीम, prime tv, Lucknow.
यूपी सरकार प्रदेश में स्वास्थ्य व्यवस्था को सुधारने के लाखों दावे करती है, लेकिन उनका ही प्रशासन सरकार के इस मंशा पर पलीता लगाता हुआ नजर आता है। ताजा मामला जनपद औरैया से सामने आया, जहाँ एक बार फिर मानवता को शर्मसार कर देने वाली तस्वीर सामने आई है। आपको बता दें कि स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही से एक भाई अपनी बहन का शव बाइक से घर ले जाते हुए दिखा है, जिसका वीडियो social media पर वायरल हुआ है, जिसके बाद जिला प्रशासन में हड़कंप मच गया है। बिधूना सीएचसी प्रभारी और एक कर्मचारी को हटा दिया गया है। दरअसल ये पूरा मामला बिधूना कस्बे का है, जहाँ नवीन बस्ती निवासी प्रबल प्रताप सिंह की 20 वर्षीय बेटी अंजलि को घर में करंट लग गया है और अंजलि को उसका भाई उसे बिधूना इलाज के लिए लेकर गया, जहाँ डॉक्टर्स ने उसे मृत घोषित कर दिया है और स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही से उसे एम्बुलेंस भी नहीं नसीब हुई। और गौरतलब है कि इस मामले को लेकर समाजवादी पार्टी के social media हैंडल से भी तस्वीर साझा की गई है, जिसमें योगी सरकार की स्वास्थ्य सेवाओं के हाल को लेकर हमला किया गया। इस पूरे मामले पर सपा की तरफ से कहा गया कि ये तस्वीर इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली तस्वीर है। जो सरकार विकास के बड़े-बड़े दावे करती है, वहां स्वास्थ्य विभाग एक एम्बुलेंस तक भी मुहैया नहीं करा सका है। अगली खबर रायबरेली से है, जहाँ अज्ञात महिला का शव मिलने से हड़कंप मच गया है। मामला लालगंज कोतवाली क्षेत्र का है, जहाँ अज्ञात महिला का शव नदी में उतराता मिला। वहीं सूचना मिलते ही मौके पर पहुँचे पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया है और पोस्टमार्टम के लिए भी भेज दिया है। फिलहाल महिला की पहचान नहीं हो पाई है, लेकिन महिला के शरीर पर चोट के काफी निशान भी पाए गए हैं।
ये लोन नदी है और लोन नदी के नदी के किनारे एक महिला का शव पड़ा हुआ था, कुछ लोगों ने बताया। तो हम लोग वहाँ सब लोग पूरे गाँव के इकट्ठा होकर वहाँ पहुँचे। पहुँचने के बाद नदी में शव डूबा हुआ था। तब तक पुलिस आ गई, पुलिस ने अपने कब्जे में लेके।
पीआरबी को सूचना दी गई कि बेहटा के पास एक अज्ञात महिला का शव नदी में मिला है। इस सूचना पर हमारी लालगंज पुलिस की टीम, क्षेत्राधिकारी और थाना अध्यक्ष तथा फील्ड यूनिट की टीम मौके पर पहुँची और उस महिला के शव को बाहर निकाला। शव पे जाहिरा कोई चोट के निशान नहीं है, फिर भी मृत्यु के वास्तविक कारण जानने के लिए पंचायतनामा भरवा करके पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया गया है और महिला की अभी पहचान नहीं हो पाई है। पहचान है तो जनपद के सभी थानों से और आसपास के जनपदों के थानों से वार्ता की जा रही है और उनके पास सूचना प्रेषित किया गया है और इस संदर्भ में जो भी अग्रिम विधिक कार्रवाई है वो।
यूपी के गाजियाबाद में पिंकी और टोनी गैंग में खूनी जंग हो गई है, जिसमें दोनों गैंग के तीन लोग घायल हो गए हैं। वहीं पुलिस ने मौके से पाँच तमंचों और अठारह खाली खोखे बरामद किए हैं। पिंकी और टोनी गैंग के बीच हुए गैंग वॉर की ये जो घटना है, ये दो दिन पुरानी बताई जा रही है।
शालीमार गार्डन को जरिए एक सौ बारह एक सूचना प्राप्त होती है कि थाना क्षेत्र के मंगौली कॉलोनी में दो गुटों में मारपीटाई और फायरिंग हो रही है। सूचना पर थाना क्षेत्र की पुलिस तत्काल मौके पर पहुँचती है, जिससे उपद्रव करते हुए लोग दिल्ली की तरफ भागते हैं। जानकारी करने पर पता चलता है कि ये दोनों गुट नई सीमापुरी थाना सीमापुरी दिल्ली के रहने वाले हैं तथा इनमें पूर्व में भी आपस में मारपिटाई हुई थी तथा ये मारपिटाई करते हुए थाना क्षेत्र में प्रवेश कर जाते हैं, तथा फायरिंग होती है। इस सूचना पर तत्काल सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत कर किया जाता है तथा चार लोगों की गिरफ्तारी कर ली गई तथा उनसे दो तमंचे और लाठी डंडे और चाकू की बरामदगी कर ली गई है तथा अन्य आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है।
ताजनगरी आगरा में बढ़ते प्रदूषण के खतरे को देखते हुए डीएम ने बैठक की है। आपको बता दें कि बैठक में डीएम ने कहा कि पेड़ों पर वाटर मिस्ट वाहन का प्रयोग कर छिड़काव किया जाए और साथ ही त्योहारों को ध्यान में रखते हुए आगे भी छिड़काव का काम यूँ ही जारी रखा जाए, जिससे वायु प्रदूषण पर रोकथाम लग सके।
जिलाधिकारी महोदय द्वारा जो भी निर्माण कार्य किया जा रहा है उसमें डस्ट ज़्यादा न उड़ने पाए और शहर की सफाई उफाई के लिए भी सभी विभागों को निर्देश दिए गए हैं और प्रदूषण को कम करने के लिए नगर निगम और फायर सर्विस को भी छिड़काव के लिए जो है जिम्मेदारी सौंपी गई है। फायर सर्विस जो है नगर निगम को पूरा सहयोग कर रहा है। इस समय डेली छिड़काव किया जा रहा है।
खबर गोंडा से है, जहाँ कर्नलगंज में खनन माफियाओं के हौसले बुलंद हैं, जहाँ अवैध तरीके से बालू और मिट्टी का खनन का काला कारोबार जारी है, जिससे लाखों की लागत से बनी सड़कें धाराशाही हो गई। वहीं डंपर की चपेट में आकर एक आदमी का पैर टूट गया, जिसको लेकर ग्रामीणों में काफी नाराजगी दिखाई दी है। वहीं गोंडा डीएम नेहा शर्मा ने कहा कि जिले में अवैध खनन के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी, लेकिन प्रशासन की लापरवाही के चलते अवैध खनन का ये जो कारोबार है ये लगातार बढ़ रहा है और फल फूल भी रहा है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime tv.